नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शुरू करते हैं 2 फरवरी 2023 दिन गुरुवार की Choghadiya मुहूर्त। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन Choghadiya मुहूर्त की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं गुरुवार की Choghadiya मुहूर्त। सूर्योदय होगा सुबह सात बजकर नौ मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम के छह बजकर एक मिनट पर। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक और राहु काल का समय रहेगा दोपहर एक बजकर छप्पन मिनट से तीन बजकर अठारह मिनट तक। दिन की शुभ चौघड़ियाँ इस प्रकार रहेंगी। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह सात बजकर नौ मिनट से आठ बजकर तीस मिनट तक। चर चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से एक बजकर छप्पन मिनट तक। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर एक बजकर छप्पन मिनट से तीन बजकर अठारह मिनट तक। अमृत चौघड़ियों के समय सभी प्रकार के शुभ एवं मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं, लेकिन इस समय राहुकाल भी लग रहा है और राहुकाल के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के चार बजकर उनतालीस मिनट से छह बजकर एक मिनट तक, लेकिन इस समय वारबेला भी लग रही है और वारबेला के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। रात की शुभ चौघड़ियाँ इस प्रकार रहेंगी। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के छह बजकर एक मिनट से सात बजकर उनतालीस मिनट तक। अमृत चौघड़ियों के समय सभी प्रकार के शुभ एवं मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं। चर चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के सात बजकर उनतालीस मिनट से नौ बजकर अठारह मिनट तक। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा रात के बारह बजकर पैंतीस मिनट से दो बजकर तेरह मिनट तक, लेकिन इस समय कालात्रि भी लग रही है और कालात्रि के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा रात के तीन बजकर बावन मिनट से तीन फरवरी की सुबह पाँच बजकर तीस मिनट तक और अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा तीन फरवरी की सुबह पाँच बजकर तीस मिनट से सात बजकर आठ मिनट तक। तो ये थी जानकारी गुरुवार के Choghadiya मुहूर्त की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।